voter id card के लिए अपने mobile फ़ोन से आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं एक एप्लीकेशन की मदद से, ये मैं आपको आज सिखाऊंगा। ये आपका 100% रियल है और सत्य है, आप 100% कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को ओपन करना होगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के लिंक को क्लिक कर लीजिएगा। एप्लीकेशंस को जैसे ही आप ओपन करेंगे, I agree के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, राइट साइड में दिखाई दे रहा है, आप स्किप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे फॉर्म्स के ऊपर क्लिक करेंगे, अप्लाई ऑनलाइन न्यू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आपके सामने एक न्यू विंडो ओपन होगी। न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको अपनी फुल नेम को फिल करनी है। यहाँ जो भी आपका नाम रहे, सर नेम रहे, सारा चीज़ फिल कर लेनी है। ओके के ऊपर क्लिक करेंगे, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगी। आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। आपको फिर से नीचे में एक बार नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करनी है। आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे आपको यहाँ पे स्टेट को सिलेक्ट कर लेनी है, आप जिस भी स्टेट के हैं। यहाँ पे आप फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने अपनी स्टेट को सिलेक्ट कर ली। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर ली। यहाँ पे आप जो अपने प्रूफ के तौर पे क्या देना चाहते हैं, मैंने अपनी आधार कार्ड दी, मैंने आधार कार्ड सेलेक्ट कर ली। यहाँ पे आधार कार्ड के फ़ोटो को अपलोड कर दी, जो कि यहाँ पे आपको नीचे। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करनी है। आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखेंगे मैंने अपनी प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे अपलोड कर दी है। नीचे में अपनी जेंडर को सिलेक्ट कर ली है। यहाँ पे मैंने अपनी नेम को सिलेक्ट कर ली है। यहाँ पे जो रीजनल नेम अपने आप खुद ब खुद ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी। यहाँ पे आपको सर नेम फिर से कर देनी है। यहाँ पे फिर जो आपको यहाँ पे आपका खुद ऑटोमेटिक यहाँ पे रीजनल नेम हो जाएगी। नीचे की तरफ mobile नंबर आप फिल करेंगे, ईमेल आईडी फिल करेंगे। इसके बाद जो यहाँ पे आप डिसेबिलिटी में आएंगे, यहाँ पे अदर के ऊपर क्लिक कर देंगे यदि कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे फिल कर ली है। इसके बाद जो ये सारी चीज़ फिल करने के बाद जो है आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखेंगे मैंने सारे डॉक्यूमेंट को जो अच्छे तरीके से फिल कर ली है और यहाँ पे आप भी जो अच्छे तरीके से फिल कर लेंगे। बट आपको जो नीचे में एक जगह पे दिक्कत आ सकती है, देखिए क्या यहाँ पे जो आपको अपनी असेंबली कंस्टिट्यूएंसी में जो यानी कि आपका विधानसभा क्षेत्र कहाँ है, आपको सबसे पहले ये पता कर लेनी है। यहाँ पे आप जो नीचे में नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको जो सेलेक्ट डेट करने का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपने जो अपने एड्रेस में दिया है उस एड्रेस पे आप कितने दिन से रह रहे हैं आपको यहाँ पे दे देनी है सिलेक्ट करके। नीचे में आप आएंगे, यहाँ पे आपको अपनी नेम पूरा फिल कर लेनी है और इसके बाद जो यहाँ पे आपको अपनी प्लेस को दे देनी है। यहाँ पे आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे मैंने सारे कुछ को फिल कर लिया है। यहाँ पे डेट, यहाँ पे फुल नेम और इसके बाद जो यहाँ पे आपको अपनी फुल एड्रेस को फिल कर लेनी है। नीचे में आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरीके से फॉर्मेट आ जाएगी। आप यहाँ पे चाहे तो यहाँ पे कुछ करेक्शन भी कर सकते हैं यदि आपका कोई भी गलती भी है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगी thank you करके। और यहाँ पे आपको जो एक रेफरेंस आईडी दिया जाएगा, इसकी आपको जो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेनी है। इसी से आप अपनी voter id card के स्टेटस को चेक कर सकते हैं या फिर ट्रैक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे और ये आपका कंप्लीट हो जाएगी।
होप फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। Bye bye.